जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Pramod sir Varanasi में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम कवर करने वाले हिंदी के टॉप हंड्रेड पर्यायवाची। ये वही पर्यायवाची हैं जिनको हमने पढ़कर थर्टी में थर्टी स्कोर किया था बारह सौ बासठ में, और वही अपने पर्सनल नोट्स से आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो इसको एक एक प्रश्न रट लीजिएगा, निश्चित रूप से डेफिनेटली आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और इसके पहले मैंने पहला पार्ट करवाया था, पार्ट नंबर फर्स्ट, इसका पार्ट नंबर सेकंड है, और इसके बाद एक पार्ट और आएगा और आपका पर्यायवाची कंप्लीट हो जाएगा। और टॉप हंड्रेड क्वेश्चन इसमें लिए गए हैं, टॉप हंड्रेड पर्यायवाची। कल वाले में हमने पचासी पर्यायवाची करवाया था, आज वाले में हंड्रेड पर्यायवाची कराएंगे। तो एक एक क्वेश्चन रट लीजिएगा, इसी में से घुमा फिरा के क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दें फ्रेंड्स, अगर आप Junior Assistant के लिए बिल्कुल सीरियस स्टूडेंट हैं और साथ ही साथ स्टेनोग्राफर, VPO, forest guard, ETO और कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए या फॉरेस्ट गार्ड के लिए, तो आप निश्चित रूप से कंप्यूटर की इस E- बुक को तुरंत परचेज करें और अपनी एक सीट सुनिश्चित करें, क्योंकि कंप्यूटर की E- बुक जो यहाँ पर हमने बनाया है बिल्कुल इस सीक्वेंस में है कि आपको मार्केट में कहीं भी इस टाइप की बुक देखने को नहीं मिलने वाली है। और इसकी प्राइस की बात करें तो हंड्रेड रुपये इसका प्राइस रखा गया है। बिल्कुल सीक्वेंस वाइज सब कुछ चैप्टर यहाँ पर दिया गया है और सब कुछ चैप्टर सॉल्व करने के बाद आपको लास्ट में पी वाई क्यू क्वेश्चन रखा गया है आपके लिए, यानी जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं। और यहाँ पर पी वाई क्यू क्वेश्चन हर एक चैप्टर के बाद रखा गया ताकि आपका एग्जाम ईजिली क्रैक हो जाए। तो अपनी एक सीट सुनिश्चित करने के लिए कंप्यूटर की E- बुक जो है तुरंत मंगवाएं। और यह E- बुक मंगवाने के लिए जो दिया गया नंबर है nine seven nine three double six one five zero six, इस पर आप Phone Pay कर के इस पर स्क्रीनशॉट शेयर कर दिए। ये व्हाट्सएप नंबर है और इसी व्हाट्सएप नंबर पर जो फ़ोन पे नंबर है यही व्हाट्सएप नंबर भी है, इसी पर आप पेमेंट करने के बाद स्क्रीनशॉट और अपना नाम शेयर कर देंगे, तुरंत आपको पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगी। और इसको रट डालिएगा, निश्चित रूप से आपको एग्जाम में क्वेश्चन डायरेक्टली देखने को मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। हम लोग पर्यायवाची यहाँ पर कवर करेंगे और टॉप हंड्रेड पर्यायवाची हैं, सभी क्वेश्चन अच्छे से याद करिएगा। तो सबसे पहला है, यानी फोर्टी नंबर तक हम लोगों ने कवर किया था, जैसे नैसर्गिक का पर्यायवाची क्या होता है, प्राकृतिक होता है। नैसर्गिक का क्या होता है, प्राकृतिक होता है, इसको भी अच्छे से याद रखिएगा। और कल आप लोगों ने डिमांड किया था कि पीछे का जो बैकग्राउंड रहे यहाँ पर आप ब्लैक मत रखिए, व्हाइट ही रखिए, तो यहाँ पर आज व्हाइट ही रखा है हमने। तो चलिए यहाँ पर प्राकृतिक किसका पर्यायवाची है, नैसर्गिक का है। नेक्स्ट है हाथ। हाथ को क्या क्या कहा जाता है, हाथ को हस्त कहा जाता है, हाथ को पाणी कहा जाता है, कर कहा जाता है और बाहु कहा जाता है। देखिए कर जो होता है बहुत ज़्यादा पूछा जाता है और कर यह अनेकार्थी में भी आता है। कर अनेकार्थी में इसलिए आता है क्योंकि कर का मतलब एक टैक्स भी होता है। क्या होता है, टैक्स भी होता है। इसके वजह से आप पर्यायवाची अनेकार्थी सब कुछ इसमें समाहित रहता है। तो यहाँ से आपका जो पर्यायवाची हम करवा रहे हैं ना, अनेकार्थी भी आपका तैयार होगा। ये पर्यायवाची केवल नहीं, अनेकार्थी भी तैयार होगा, शब्दयुग्म भी तैयार होगा। जैसे हमने कल करवाया था ना, एक अनल और दूसरा अनिल, ये शब्दयुग्म बहुत पूछा जाता है, अनल और अनिल पूछा जाता है। तो अनल का मतलब क्या होता है, अनिल का मतलब क्या होता है, इसको आप कमेंट बॉक्स में बताएं, क्योंकि कल हमने इसको करवाया था। अनल और अनिल का अर्थ क्या होता है।
चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है सूर्य। सूर्य का पर्यायवाची क्या होता है? सूर्य को दिनकर, दिवाकर, भानु, भास्कर, आदित्य और अंशुमाली कहते हैं। एक एक क्वेश्चन रट लीजिएगा क्योंकि एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सूर्य को दिनकर कहा जाता है, दिवाकर कहा जाता है, भानु कहा जाता है, भास्कर, आदित्य और अंशुमाली कहा जाता है। यहाँ पर आदित्य बहुत ज़्यादा पूछा जाता है और भास्कर भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। वैसे हर एक एग्जाम में कहीं ना कहीं सब कुछ पूछा गया है, दिनकर भी पूछा गया है, दिवाकर भी पूछा गया है, भानु भास्कर भी पूछा गया है, आदित्य और अंशुमाली भी पूछा गया है, लेकिन आपको मोस्टली एग्जाम में देखने को मिलता है आदित्य और भानु भास्कर, तो इसको भी याद रखिएगा। तो सूर्य काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है लहर। लहर किसका पर्यायवाची है? तो लहर या तरंग का पर्यायवाची किसका भैया? तरंग का है, वीच का है, हिलोर और उर्मी। तो तरंग अगर दे देगा वीच किसका पर्यायवाची, तो इसलिए देखिए वीच को हमने हाईलाइट किया क्योंकि वीच और उर्मी बहुत ज़्यादा पूछा गया है। तो वीच और उर्मी ये लहर के पर्यायवाची हैं। तो लहर को भैया तरंग कहते हैं, ये तो आपको याद होगा। तो आप आशा करता हूँ आपने यहाँ पर एक दस बीस रुपये वाला रफ ले लिया होगा और इसी के साथ जब आप पढ़ते हैं इसी के साथ पेन डाउन करते रहिए और इसको कट कुट करते रहिए, जो आपको आता है उसको कट कर दीजिए और जो नहीं आता उसको लिख लीजिए। जैसे लहर में तरंग का पर्यायवाची आपको आता होगा, हिलोर भी आता हो, हो सकता है वीच ना आता हो, तो वीच को आप लिख लीजिए और उर्मी लिख लीजिए, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो लहर का पर्यायवाची क्या होता है? तरंग, वीच और हिलोर उर्मी होता है। नेक्स्ट है चांदनी। चांदनी का पर्यायवाची क्या होता है? चांदनी को कौमुदी कहते हैं और ज्योत्सना कहते हैं। भैया देखिए यहाँ पर ज्योत्सना कैसे लिखा जाता है ये भी याद रखिए क्योंकि पूछा जाता है। कौमुदी कैसे लिखा जाता है और ज्योत्सना कैसे लिखा जाता है। तो देखिए यहाँ पर आपका अनेकार्थी भी, पर्यायवाची भी और आपका जो त्रुटि वाला शब्द होता है वो भी यहाँ पर तैयार हो रहा है। नेक्स्ट है सरस्वती। सरस्वती जी का पर्यायवाची क्या है? सरस्वती जी को भारती कहते हैं। तो बहुत से स्कूलों का नाम होता है विद्या भारती, तो यहाँ पर भारती किसका पर्यायवाची है? सरस्वती जी का पर्यायवाची है। वीणा पाड़ी, तो सरस्वती जी वीणा ली रहती हैं, तो यहाँ पर वीणा पाड़ी सरस्वती जी का पर्यायवाची है। महाश्वेता, इला, इला तो भैया बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इला तो आप दिमाग में नोट कर लीजिए, इला किसका पर्यायवाची है? सरस्वती जी का पर्यायवाची है। वागीश, वागीश किसका पर्यायवाची है? सरस्वती जी का पर्यायवाची है। ब्राह्मी, ब्राह्मी, गिरा, गिरा भी सरस्वती जी का पर्यायवाची। निधात्री, निधात्री, वागेश्वरी और शारदा, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? सरस्वती यानी माता सरस्वती जी के पर्यायवाची हैं। एक बार फिर से इसको रिमाइंड कर लेते हैं। सरस्वती के पर्यायवाची क्या क्या है? भारती, वीणापाणि, महाश्वेता, इला, वागीश, ब्राह्मी, गिरा, निधात्री, वागेश्वरी और शारदा, ये सभी सरस्वती जी के पर्यायवाची हैं।
नेक्स्ट है जनार्दन। जनार्दन का पर्यायवाची क्या होता है? विश्वंभर होता है। क्या होता है? विश्वंभर। नारायण, चक्रपाणि। चक्रपाणि तो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो चक्रपाणि किसका पर्यायवाची है? जनार्दन का पर्यायवाची है। जनार्दन को यानी जनार्दन को और क्या कहा जाता है? मुकुंद कहा जाता है। लक्ष्मीपति कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लक्ष्मीपति कहा जाता है। जलसाई किसका पर्यायवाची है? जलसाई जनार्दन का ही पर्यायवाची है, विष्णु जी का पर्यायवाची है। चतुर्भुज, चतुर्भुज किसका पर्यायवाची है? चतुर्भुज जो है विष्णु जी का पर्यायवाची, जनार्दन का पर्यायवाची है। अच्युत और गरुड़ ध्वज, ये दोनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। अच्युत और गरुड़ ध्वज किसके पर्यायवाची हैं? जनार्दन के पर्यायवाची हैं। और यहाँ पर देखिए जनार्दन का एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। विश्वंभर, नारायण, चक्रपाणि, मुकुंद, लक्ष्मीपति और जलसाई, चतुर्भुज, अच्युत, गरुड़ ध्वज, ये सभी जनार्दन के पर्यायवाची हैं। चंद्रहास, चंद्रहास किसका पर्यायवाची है? तलवार का पर्यायवाची है। वहीं लक्ष्मी किसका पर्यायवाची है? लक्ष्मी श्री का पर्यायवाची है। तो श्री का मतलब क्या होता है? लक्ष्मी होता है। और चंद्रहास का मतलब तलवार होता है। समुद्र, समुद्र का पर्यायवाची क्या होता है? तो अभी कल हमने बताया था कि धा अगर लग जाए तो समुद्र का होता है। जैसे नीर, नीर है, नीर पानी का पर्यायवाची है। तोय, तोय पानी का पर्यायवाची है। अम्बु, अम्बु किसका है? पानी का पर्यायवाची है। लेकिन इसमें अगर जा लग जाए तो कमल का हो जाएगा। जैसे नीरज, तोयज, अंबुज एक कमल के हो गए। अगर इसमें दा लगा दिया जाए तो बादल का हो जाएगा। नीरद बादल का पर्यायवाची है, तोयद बादल का पर्यायवाची है, अंबुद बादल का पर्यायवाची है। लेकिन इसमें अगर धा ऐड कर दिया जाए तो यह आपका समुद्र का पर्यायवाची हो जाता है। जैसे समुद्र का पर्यायवाची पयोधि, अर्णव, वारिस, रत्नाकर। सबसे ज़्यादा पूछा गया प्रश्न कौन सा है? अर्णव और वागीस, वारिस बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। क्या पूछा जाता है? अर्णव और वारिस बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। देखिए वारिस और वागीस में मत कंफ्यूज हो जाइएगा। वागीस किसका है? माता सरस्वती जी का पर्यायवाची है। और वारिस किसका पर्यायवाची है? समुद्र का पर्यायवाची है। तो वारिस को क्या क्या कहा जाता है? पयोधि कहते हैं, अर्णव कहते हैं, वारिस और रत्नाकर कहा जाता है। चलिए यहाँ पर देवता का पर्यायवाची, देवता के पर्यायवाची क्या क्या हैं? देवता के पर्यायवाची देव हैं और अमर हैं, सुर, निर्जर, त्रिदश और अमरत्य और अजर। ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? ये सभी देवता के पर्यायवाची हैं। जितना करवा रहे हैं उसको याद रखिएगा। एक एक में देख रहे हैं आठ आठ नौ नौ पर्यायवाची है, तो इसको एक एक पर्यायवाची याद रखिए। इसमें से केवल यही दे देगा अमर किसका पर्यायवाची है? अमर देवता का पर्यायवाची है। निर्जर किसका पर्यायवाची है? निर्जर देवता का पर्यायवाची है। अमरत्व किसका पर्यायवाची है? देवता का पर्यायवाची है। अजर किसका पर्यायवाची है? देवता का पर्यायवाची है। अभी आपको क्वेश्चन लास्ट में देंगे और आपको कमेंट बॉक्स में बताना भी होगा। चलिए, तो देवता को क्या क्या कहा जाता है? देवता को देव कहा जाता है, आदित्य कहा जाता है, अमर कहा जाता है, सुर, निर्जर, त्रिदश। त्रिदश तो भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, अमरत्व और अजर, ये सभी देवता के पर्यायवाची हैं।
चलिए, शिव को क्या कहा जाता है? शिव को महेश कहा जाता है। भगवान शिव को महेश कहा जाता है, महादेव कहा जाता है, रुद्र, शंभु, उमापति, शंकर, आशुतोष, मदनारी, चंद्रमौली, त्रिपुरारी। तो यहाँ से आप याद रखिए आशुतोष, मदनारी, चंद्रमौली, त्रिपुरारी, ये सभी क्वेश्चन तो याद रखना, वैसे तो सभी को याद रखना है, लेकिन बहुत ज़्यादा जो पूछा जाता है कम से कम इतना, एटलीस्ट इतना याद रखिए, चंद्रमौली और त्रिपुरारी किसका पर्यायवाची है? भगवान शिव का पर्यायवाची है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट हम लोग का क्या है? नेक्स्ट है हम लोग का तुरंग। तुरंग किसका पर्यायवाची? तुरंग तो घोड़े का पर्यायवाची। तुरंग को क्या कहा जाता है? घोड़ा कहा जाता है। और कह, क्या कहते हैं? है कहते हैं, रविसुत कहते हैं। तो तुरंग को क्या कहा जाता है? है कहता है, कहते हैं, घोड़ा कहते हैं, रविसुत कहते हैं। ये सभी घोड़े का पर्याय, तुरंग घोड़े का पर्यायवाची है। अब देखिए रविसुत, रविसुत आ जाए तो किसका पर्यायवाची? घोड़े का। लेकिन अगर रविसुता आ जाए तो रविसुता देखिए यमुना का पर्यायवाची, यानी यहाँ पर आपका क्या तैयार हो गया? शब्द युग्म। तो यहाँ पर शब्द युग्म भी तैयार हो गया, यानी दो दो चीज़ें, तीन तीन चीज़ें यहाँ पर तैयार हो रही हैं, कैसे शब्द को लिखा जाता है। तो अगर रविसुत आ जाए तो रविसुत का मतलब क्या होता है? घोड़ा होता है। लेकिन अगर रविसुता आ जाए तो इसका मतलब होता है यमुना होता है। ठीक है, तो इसको अच्छे से याद रखिएगा। चलिए, विडौजा किसका पर्यायवाची? विडौजा कौशिक का पर्यायवाची है, देवराज का पर्यायवाची है, वज्रधर, शक्र, पुरंदर, मधवा, इंद्र, शचीपति, सुरपति। बहुत ज़्यादा पूछा जाता है शचीपति किसका पर्यायवाची है? तो विडौजा का पर्यायवाची, इंद्र का पर्यायवाची है, सुरपति भी इंद्र का पर्यायवाची है। चलिए यहाँ पर मार, मार किसका पर्यायवाची है? मार अनंग का पर्यायवाची। किसका भैया? मार अनंग का पर्यायवाची है। और यहाँ पर देखिए नोट हमने अलग से बनाया है कि चतुर्भुज किसका पर्यायवाची? चतुर्भुज भगवान विष्णु का पर्यायवाची है। लेकिन चतुर्मुख अगर आए तो ब्रह्मा जी का पर्यायवाची है। दोनों अच्छे से याद रखिएगा, दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि या हिंदी की जो क्लास है कंटिन्यू कर सकें, क्योंकि आप लोग का अगर रिस्पांस इस पर अच्छा आएगा तभी हम इस क्लास को कंटिन्यू कर पाएंगे, क्योंकि भैया क्लास बनाने में बहुत मेहनत लगती है। तो आप लोग फटाफट लाइक कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर जाइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट और एक लाइक हमें नेक्स्ट वीडियो के लिए मोटिवेट करता है। तो आप लोग, आप लोग जो है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और स्टूडेंट्स को बताइए कि यहाँ पर Junior Assistant की तैयारी बिल्कुल टॉपिक वाइज करवाई जा रही है, ठीक है, ताकि और स्टूडेंट्स जुड़ सकें। तो आप लोग जरूर शेयर करिए वीडियो को ताकि हम लोग क्लास कंटिन्यू रख सकें। और निश्चित रूप से गारंटी कह रहे हैं कि अगर हम टोटल क्लास पढ़ा दिए तो हिंदी में तीस में तीस गारंटी है, इतना आ जाएगा आपका, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। और टू दी पॉइंट पढ़ाएंगे, चाहे संज्ञा हो, चाहे संज्ञा सर्वनाम क्रिया विशेषण अव्यय लिंग वचन कारक हो, वाच्य हो, वाच्य वचन तो पढ़ा दिए हैं। और जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं, चाहे आपके पत्र लेखन वगैरह सब कुछ करवा देंगे। पैसेज, पैसेज जो होता है ना, पैसेज जो बहुत गलती होती है, पैसेज का ट्रिक बता देंगे तो, लेकिन आप लोग का रिस्पांस अच्छा रहना चाहिए, तब जाके हम पूरा क्लास करवा देंगे और इसके बाहर आपको कहीं भी भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और बहुत लोग को काफ़ी प्रॉब्लम भी होती है क्योंकि हम फ्री, अ, कंटेंट दे रहे हैं, और फ्री कंटेंट देने की वजह से प्रॉब्लम काफ़ी लोग को हो रही तो हमें कोई दिक्कत नहीं पड़ता है, आप लोग का सपोर्ट रहेगा तो निश्चित रूप से चाहे जितना किसी को दिक्कत हो हम लोग हम जो है आप आपके लिए तैयार रहेंगे, ठीक है। तो आप लोग निश्चिंत रहिए, बस आप क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा वॉच करिए, ताकि यहाँ पर हम लोग का भी मनोबल ऊंचा रहे, ठीक है। तो एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर जाइएगा। चलिए यहाँ पर क्विक रिवीजन इसका कर लेते हैं ताकि आपको इसी वीडियो में याद हो जाए। नैसर्गिक, इसको एक एक क्वेश्चन याद, याद रखिएगा। नैसर्गिक किसका पर्यायवाची है? प्राकृतिक का पर्यायवाची है। हाथ का पर्यायवाची क्या होता है? हस्त होता है, पाणी होता है, कर होता है, बाहु होता है। सूर्य का पर्यायवाची क्या होता है? सूर्य को दिनकर कहते हैं, दिवाकर, भानु, भास्कर, आदित्य और अंशुमाली कहते हैं। लहर को क्या कहा जाता है? लहर को तरंग कहा जाता है, वीच कहा जाता है, हिलोर कहा जाता है और उर्मी कहा जाता है। चांदनी का पर्यायवाची क्या है? कौमुदी है, ज्योत्सना है। और सरस्वती का पर्यायवाची क्या है? भारती है, वीणा पाणी है। देखिए इतना क्वेश्चन करवा, इसको आप पेन डाउन करके अच्छे से रट लीजिए, आज के लिए इतना ही काम रहेगा, क्योंकि इतना आप याद कर लेंगे तो उसका कल दूसरी पर्यायवाची मिलेगी। एक वीडियो और आएगा, इसके बाद पर्यायवाची खत्म हो जाएगा और इसके बाद गारंटी एक भी क्वेश्चन नहीं देखने को मिलेगा। वीणापाणि, महाश्वेता, इला, वागीश, ब्राह्मी, गिरा, निधात्री, वागेश्वरी और शारदा, ये सभी सरस्वती के पर्यायवाची हैं। जनार्दन, जनार्दन किसका पर्यायवाची है? विश्वंभर का पर्यायवाची है। नारायण, चक्रपाणि, मुकुंद, लक्ष्मीपति, जलसाई, चतुर्भुज, अच्युत, गरुड़ध्वज, ये सभी जनार्दन के पर्यायवाची हैं। याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अगला है समुद्र। समुद्र को क्या कहते हैं? समुद्र को अर्णव कहते हैं, पयोधि कहते हैं, वारिस कहते हैं, रत्नाकर कहते हैं और चंद्रहास तलवार का है। लक्ष्मी किसका पर्यायवाची? लक्ष्मी श्री का पर्यायवाची है। देवता को क्या कहा, क्या जाता है? देवता को देव कहते हैं, आदित्य कहते हैं, अमर, सुर, निर्जर, त्रिदश, अमृत्य और अजर कहा जाता है। शिव को क्या, क्या कहते हैं? शिव को कहते हैं महेश, महादेव, रुद्र, शंभु, उमापति, शंकर, आशुतोष, मदनारी, चंद्रमौली, त्रिपुरारी। तुरंग का अर्थ क्या होता है? तुरंग का अर्थ घोड़ा होता है, है होता है, रविसुत होता है। लेकिन याद रखिएगा शब्दयुग्म, रविसुत का अर्थ होता है घोड़ा, लेकिन रविसुता का अर्थ होता है यमुना होता है, ठीक है, याद रखिएगा। विडौजा किसका पर्यायवाची? विडौजा इंद्र का पर्यायवाची है और देवराज का पर्यायवाची है, देवराज इंद्र कहा जाता है ना। वज्रधर, शक्र, पुरंदर और सुरपति, सचीपति विडौजा के पर्यायवाची हैं। मधवा, मार किसका पर्यायवाची? मार अनंग का पर्यायवाची है। और चतुर्भुज किसका पर्यायवाची? चतुर्भुज भगवान विष्णु का पर्यायवाची है और चतुर्मुख ब्रह्मा का पर्यायवाची है, ठीक है। और चलिए आप लोग के लिए आज क्वेश्चन है, एच डब्ल्यू है। एच डब्ल्यू क्या है? यमुना का जो भी पर्यायवाची होता है आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, ठीक है। आज का होमवर्क है, यमुना का जितना भी पर्यायवाची होता है आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और साथ ही साथ, साथ ही साथ आपको क्या करना है, इसके पहले हमने अनल और अनिल का भी अर्थ पूछा था, उसको भी आपको लिखना है। तो यमुना और अनल अनिल दोनों का आपको कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और कमेंट करके जरूर जाइए, क्योंकि आपका एक कमेंट और एक लाइक हमें नेक्स्ट वीडियो के लिए मोटिवेट करता है। एक बार फिर से बता रहे हैं फ्रेंड्स, अगर आप कंप्यूटर की ई बुक लेना चाहते हैं तो यहाँ पर जो नंबर दिया गया है 9793661506, इस पर आप पेमेंट करके स्क्रीनशॉट लेकर इसी नंबर पर आप सेंड कर दीजिएगा, आपको इसका ई बुक प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है। बिल्कुल सीक्वेंस वाइज है, मार्केट में ऐसी कोई बुक नहीं है जो आपको UPSSSC का जो लेटेस्ट पैटर्न है इस पर आधारित कोई भी बुक मिल जाए। तो यहाँ पर हमने अपने मेहनत से यहाँ पर तैयार किया है, हंड्रेड परसेंट ओरिएंटेड कंटेंट है, इसलिए इस बुक को आप लोग जरूर परचेज करें, निश्चित रूप से आप एग्जाम में सफल हो जाएंगे, ठीक है। हंड्रेड रुपये प्राइस इसकी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, खुश रहिए, मस्त रहिए।